हेलो, नमस्कार, गुड इवनिंग सभी जुड़े हुए प्यारे विद्यार्थियों का utkarsh classes के आपके अपने सबसे बड़े डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े हुए सभी प्यारे विद्यार्थियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। जुड़े विद्यार्थियों में पूजा जी, राजेंद्र चौधरी, सुमन जी, आपके पंडित जी, विन यूनिक बॉय, स्वागत है। नमस्ते मोनू जी, नमस्ते बेटा। जल्दी जल्दी एक बार जुड़ जाइएगा आज के इस सेशन में। फिर शुरू करते हैं आज के इस सेशन का हमारा जैसे टॉपिक दिख रहा है आपको मक्का मेज। नमस्ते ज्योति जी, रोहित जी, उर्मिला, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग सभी को नमस्कार। कस्तूरी जी नमस्ते बेटा, विजय जी, पवन जी, लक्ष्य सर की, शेरनी कीर्ति जी नमस्ते बेटा, नमस्ते विजय लक्ष्मी जी, ज्योति जी, सभी को नमस्कार, सभी का स्वागत है। शोरान साहब, उर्मिला जी, टीना जी, साक्षी जी नमस्ते जी, नमस्ते। तो शुरू करते हैं बेटा आज के इस सेशन को। जल्दी से एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, फिर देखते हैं मक्का से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, क्योंकि जहां हम चर्चा कर रहे हैं आपके एग्रोनॉमी की कुछ इंपॉर्टेंट क्रॉप्स। ठीक है, आइएगा। जो इस वक्त मुस्कुरा रहा है कभी उसे दर्द ने पाला होगा, और जो इस वक्त चल रहा है उसके पैर में कभी जरूर छाला रहा होगा। बिना मेहनत के कोई भी चमक नहीं सकता, जो दिया जल रहा है उसे ही तो आपके क्या है उजाला होगा। तो निश्चित रूप से अपने मन में आस जगा करके रखिएगा, चेहरे को हमेशा मुस्कुरा के रखे रखिएगा और समय को मैनेजमेंट करते हुए आगे की ओर बढ़ते रहना है। तो शुरू करते हैं आज के सेशन को। आज के मक्का के कुछ विशेष क्वेश्चन, जैसा कि आपको ये क्रॉप दिख रही है, मैं कुछ चीजें आपके यहीं पर क्लियर कर देता हूं। ये ध्यान रखना, जो ये आपके ऊपर वाला ये जो पार्ट दिख रहा है ना, ये वाला, ये वाला जो पार्ट दिख रहा है, ये आपके क्या होता है, ये नर पार्ट है, ये नर भाग है, ये ध्यान रखना। इसे आप टेसल कहते हैं, ये ध्यान रखना। यानी कि टेसल कहाँ होगा, मक्का के ऊपरी भाग पर होगा, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। और जो आपको यहाँ दिख रहे हैं, ये भुट्टे दिख रहे होंगे आपको, ये वाले पार्ट, ठीक है। और ये जो दिख रहे हैं इन्हें कहा जाता है मक्का का मादा भाग, और इसे कहते हैं सिल्क, ये ध्यान रखना। क्या कहते हैं इसे, सिल्क कहा जाता है, ये ध्यान रखना। और ये ऊपरी भाग है तो ये क्या है, नीचे वाला भाग है, नीचे का भाग। और ये क्या होता है, ये पहले आता है, पहले इसका मतलब प्रोटो एंड्री, प्रोटो एंड्री। और ये बाद में आता है, इसका मतलब प्रोटोगाइनी, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। यह आपके मक्का के बारे में जानकारी है। जिया में जिसे कहते हैं, आपके ग्रेमिनी फैमिली का सदस्य है, आपके इसे मोटे अनाजों का राजा कहते हैं, अमेरिका की बैकबोन कहते हैं, इसे मिरेकल क्रॉप के रूप में जाना जाता है। ये अमेरिका की मुख्य क्रॉप है, सर्वाधिक उत्पादन अमेरिका में होता है। इसमें आपके लाइसिन और ट्रिप्टोफेन एमिनो एसिड्स की कमी पाई जाती है, ये ध्यान रखना है आपको। उत्पत्ति स्थल इसका मैक्सिको में, भारत में इसका कर्नाटक में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। राजस्थान में भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ वाले क्षेत्र में इसका उत्पादन देखने को मिलता है। ठीक है भाई, तो शुरू करें आज के इस सेशन को। आ जाइएगा, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चन से। क्लास अगर अच्छी लगे तो क्लास को लाइक और शेयर करना नहीं भूले। आइएगा यहाँ पर, मक्का में बीज उत्पादन के लिए डबल क्रॉस तकनीक किसके द्वारा विकसित की गई? देखिएगा, मक्का में आपके बीज का उत्पादन किया जाता है, सीड प्रोडक्शन। इसमें दो तरीके हैं सीड प्रोडक्शन के, एक सिंगल क्रॉस टेक्निक होती है, एक डबल क्रॉस टेक्निक होती है। Single cross techniques are used in USA and double cross techniques in use of आपके भारत, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, तो बताइएगा who developed the double cross technique for seed production in maize. तो ध्यान रखना है आपके यहाँ पर कौन है, D F Jones, E M East और जी एच सल, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जोन्स साहब ने आपके डबल तकनीक को विकसित किया था, ध्यान रखना आपको। ठीक है, जोन्स साहब ने डबल क्रॉस टेक्निक को विकसित किया था 1920 में। ठीक है, 1920 में इसे विकसित किया गया था। और ईस्ट और सल ने ध्यान रखना 1910 में आपके क्या किया था, आपके जिसको कह सकते हैं सिंगल क्रॉस टेक्निक को, डीसीटी और एससीटी, ये ध्यान रखना आपको, डबल और आपके सिंगल। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर इसका, ए इसका सही आपके क्या होगा आंसर होगा, ये ध्यान रखना। बिल्कुल जॉन साहब ठीक है, यदुवंशी जी बिल्कुल राइट आंसर बेटा, हिनू जी बिल्कुल सही है, जसवंत जी बिल्कुल सही है, सुरेश जी राइट है, सुशीला, हिनू, ज्योति बेटा बिल्कुल सही है। तो अगला क्वेश्चन देखो, <clears throat> यहां देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा जिंक की कमी से होने वाला रोग नहीं है? Which of the following is not a disease caused by deficiency of zinc? जो में ग्रे स्पाइक, कपास में छोटी पत्ती रोग, little leaf disease in cotton, धान का खेरा रोग या मक्का में व्हाइट बड। यहां बताना है कौन सा रोग आपके क्या है नहीं होता। तो यहां देखिएगा ये बारले वगैरह आपको दिख रही है, इसमें ग्रे स्पाइक्स आपको दिखेगी। कपास की पत्तियां देखिएगा यहाँ छोटी हुई इतनी नजर आ रही है। धान में देखिएगा आपके यहाँ पर खेरा रोग आपको दिखेगा, ठीक है। और यहाँ पर देखो ये वाला जो है ये व्हाइट बड हल्की मक्का में आपको दिख जाएगी। तो जो में जो ग्रे स्पाइक्स है ये किसकी वजह से होता है, ये होता है मैग्नीशियम की कमी से। तो ध्यान रखना ग्रे स्पाइक्स मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी से होता है, ना कि आपके किसकी कमी से, जिंक की। विजय जी बी, बी जवाब दिया आपने विजय जी, क्या खूबसूरत आंसर है विजय जी। एक बार चेक करो देखिए बी होगा क्या मेरे प्यारे। बी में कपास में छोटी पत्ती रोग है, little leaf disease in cotton, ठीक है बेटा। यहां तो मैग्नीज आपके क्या है, मैं से मैग्नीज है, विजय जी गलती नहीं करो बेटा, है ना, ये जिंक की कमी से है, ये भी जिंक की कमी से है। पिछली बार की बेटा गलतियों से भी अभी सीखे नहीं, ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान रखो बेटा, है ना। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, मैग्नीशियम, बिल्कुल सही है, ठीक है। क्रिंकल लीफ, बिल्कुल बेटा सुमन जी सही कहा आपने, क्रिंकल लीफ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है आपका सुमन जी। अगला देखो, निम्नलिखित में से मक्का की फसल के संदर्भ में असत्य कथन का चुनाव करो, बताइएगा। Select the incorrect statement from the following with reference to maize crop, ठीक है। मार्स, मटर में मार्स होता है ना, मैं से मटर, मैं से मार्स। मक्का की फसल में नर भाग टेसल को हटाना डिटेसलिंग कहलाता है। आज किसी विद्यार्थी ने क्वेश्चन पूछा था, कमेंट्स किया था उसने कि सर एक होता है इमास्क्यूलेशन और एक होता है टेसलिंग, डिटेसलिंग क्या होता है, तो वो भी मैं बताऊंगा। तो मक्का की फसल में नर भाग टेसल को हटाना detasselling, removal of male inflorescence tassel is maize crop is called detasselling, right है। मक्का में परपरागण पाया जाता है, cross pollination in found of maize, तो आपको ये बताना है, राइट है। मक्का में प्रोटोगाइनी अवस्था पाई जाती है, protogyny stage in found in maize. मक्का का भारत में आगमन सत्रहवीं शताब्दी में पुर्तगालियों के द्वारा हुआ, बिल्कुल सही है। लेकिन मक्का प्रोटोगाइनी नहीं होती है, आपके क्या होती है मक्का, प्रोटोएंड्री, ये ध्यान रखना आपको, क्या होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। अब आइएगा एक वर्ड जो विद्यार्थी ने पूछा था, उन्होंने पूछा था इमास्क्यूलेशन, ठीक है, इमास्क्यूलेशन एक वर्ड उन्होंने पूछा इमास्क्यूलेशन, और दूसरा वर्ड उन्होंने पूछा आपके जिसको कह सकते हैं डीटेसलिंग, ठीक है, ये दो वर्ड उन्होंने पूछे थे। देखिएगा इमास्क्यूलेशन में क्या किया जाता है, नर भाग के पोलन्स को हटाया जाता है, रिमूव ऑफ मेल पोलन्स, सावधानी से आपके पोलन्स को हटाया जाता है, ये ध्यान रखना आपको। और यहां पर क्या होता है, पूरे के पूरे टेसल को हटा देते हैं, ये ध्यान रखना आपके, पूरे के पूरे टेसल को रिमूव कर देते हैं, ठीक है, पूरे के पूरे टेसल को रिमूव कर देते हैं, ये ध्यान रखना। और ये किसके लिए किया जाता है, ये किया जाता है आपके क्रॉस, जिसको कह सकते हैं हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन के लिए, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। इमास्क्यूलेशन, तो इमास्क्यूलेशन क्या है, संकरण का एक पार्ट है, संकरण का ये ध्यान, क्रॉस का एक पार्ट है, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। तो किसी विद्यार्थी ने क्या है कमेंट्स करके पूछा था, मैसेज किया, तो भाई अगर वो जुड़े हुए हो तो यहाँ मेरे ख्याल से आपको यहाँ जवाब मिल गया होगा, ठीक है ना। तो इमास्क्यूलेशन नर भाग के पोलन को हटाना और डिटेसलिंग में पूरे के पूरे टेसल को हटाना, रिमूव ऑफ कंप्लीटली, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। नमस्ते पलक जी, नमस्ते बेटा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखो, संकर मक्का का टेस्ट वेट होता है, test weight of hybrid seed 100, 285, 300 ग्राम और 400 ग्राम टेस्ट वेट। ठीक है, तो ध्यान रखना टेस्ट वेट कितना होता है, 100 ग्राम, 285, 300 ग्राम और 400 ग्राम। तो यहां ध्यान रखना लगभग लगभग आपके इसका वेट होता है 260, 70, 80, 200, 300 के आसपास, ठीक है, इसके बीच में। ठीक है, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। हाँ एमएन से होता है ना आपके, बिल्कुल एमएन। अरे भाई ग्रे स्पाइक एमएनसी हो तो एमएनसी तो होता है। मैं से मैग्नीज, मैं से मैग्नीज, मैं से मार्स रोग मटर में होता है, कई बार बताया। मैं से मैग्नीज, मैं से मार्स, मैं से मटर। फिर देखो मैं से मैंने आपको एमएन से राजेंद्र जी बताया ग्रे स्पाइक। तो बेटा ये भी तो अभी पीछे यही तो करके आए हैं कि मैग्नीज की कमी से ग्रे स्पाइक होता है, जिंक की वजह से थोड़ी होता। राजेंद्र जी, राजेंद्र जी उसमें क्या कंफ्यूज है? ठीक है, तो यहां क्या है, दो सौ पिचासी ग्राम के आसपास वजन होगा, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, तो ये ध्यान रखना। एमजी लिखा दिया सर आपने, एमजी लिखा दिया, चलो अगर हो सकता है देखो देख लेते हैं। अच्छा यहां एमजी लिख दिया, चलो भाई बोलने में मैंने आपके एमएन ही बोला होगा ना, मैग्नीज, लिखने में हो सकता है, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, कई बार हो जाता है भाई लिखने में। ठीक है, तो ये हो गया दो सौ पिचासी। आगे आ जाओ, मक्का की इष्टतम फसल ज्यामिति रखी जाती है, optimum cropping geometry of maize is maintained. बताइएगा, 120 से 150, 60 से 25, 30, 10 और साढ़े बाईस इंटू तीन सेंटीमीटर, क्या आंसर होगा? तो यहां देखो 160 से बचा 50, तो एक मीटर हो गई, एक मीटर डिस्टेंस नहीं रखी जाती, कितनी रखी जाएगी, 60 इंटू पच्चीस सेंटीमीटर। ठीक है, 60 इंटू पच्चीस सेंटीमीटर, बीस का राइट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखना आपको, बी राइट आंसर हो जाएगा, 60 इंटू पच्चीस, साठ इंटू तीस, ये ध्यान रखना। और सी आंसर आपका दलहनी में हो जाएगा, ये ध्यान रखना, बिल्कुल हेमा जी सही है। ये किस में हो जाएगा आपके दा, दाल वाली फसलों में, दलहन में। साढ़े बाईस इंटू साढ़े बाईस सेंटीमीटर की डिस्टेंस जो गेहूं वगैरह में रखी जाती है। ठीक है, रो टू रो।
रो टू रो डिस्टेंस गेहूं में, और ये गेहूं और जौ वाला जो है ना ये पूछा जाता है भाई, एग, और एग्जैक्टली साढ़े बाईस सेंटीमीटर देकर के पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ये ध्यान रखना जौ और गेहूं के संदर्भ में, ठीक है। क्लास अगर अच्छी लगे तो क्लास को लाइक करना नहीं भूले। मक्का के पौधे होते हैं इन मेज प्लांट्स, टेसल पहले आती है, सिल्क पहले आती है, टेसल और सिल्क दोनों एक समय पर आती है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो शुरुआत में जो स्क्रीन पर जो इमेज लगी हुई थी उसी में हमने देखा था आपके, मैंने कहा था कि टेसल क्या होता है, इसका मेल पार्ट होता है और ये क्या पहले आता है, इसलिए इसे कहते हैं प्रोटोएंड्री। बिल्कुल रवि कुमार जी भरतपुर की पावन धरा से बिल्कुल आपका जो है राम राम जो है स्वागत कर लिया। राजा सूरजमल की धरती से आप जो है नमन कर रहे हैं, उसको स्वीकार करते हैं भाई, ठीक है, जिसको कोई नहीं हरा पाया, ठीक है। बिल्कुल भरतपुर का पूरे विश्व में अपने आप में क्या है, एक अलग इतिहास है भाई। भरतपुर जैसा इतिहास पूरे भारत में कहीं नहीं देखने को मिलेगा, है ना। तो टेसल पहले आता है, इसीलिए तो प्रोटो एंड्री कहते हैं इसे, ठीक है। क्या कहते, क्या पाई जाती है, प्रोटो एंड्री, ठीक है, प्रोटो एंड्री पाई जाती है, ध्यान रखना आपको, ठीक है, प्रोटो एंड्री पाई जाती है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना। सिंपल क्वेश्चन है। सर्वश्रेष्ठ उत्पादन हेतु मक्का के पौधों की प्रति हेक्टेयर संस्तुत संख्या होती है। The recommended number of maize plants per hectare for best production is, बताइएगा क्या होगा। तो अगर आप देखेंगे तो डिस्टेंस अपन ने कितनी देखी, यहाँ पीछे अगर देखें तो 60 इंटू आपके जो 25-30 दे रखी है उसको चाहे 25 मान लो और आप चाहे 30 मान लो, अपन 25 मान लेते हैं। तो देखिएगा 10,000 इसका एरिया है, 10,000 वर्ग metre divide by R into P, साठ इंटू पच्चीस मान लो या साठ इंटू तीस सेंटीमीटर, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लो तो मीटर कन्वर्ट करोगे तो नीचे 100 आएगा। तो मैं इसको सीधा लिख रहा हूं यहाँ पर और इसको ऊपर लेकर के जा रहा हूं 100 इंटू सौ इंटू हंड्रेड आपके जो है इसकी, ठीक है, ये आपकी परसेंटेज में आता है, ठीक है, एल इंटू पी। अब देखो इसको आप सोल्व कर सकते हो, यहां गुणा कर लो पच्चीस चौक सौ, ठीक है, दो से यहां पर तीन हो गया, दो से यहां पर दो हो जाएगा, ठीक है। यहां देखो हजार के आगे दो, तो हजार ये लाख, दो लाख, ठीक है। अब लगभग दो लाख है, दो लाख में तीन का भाग दो, छत्तीस अठारह, छत्तीस अठारह, अठारह के बाद देखो एक बच गया आपके, दो बच गया, तो छत्तीस अठारह, छत्तीस अठारह, लगभग आपके छियासठ हजार के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। ये ध्यान रखना, ये जो पौधों की संख्या है ये ज्यादातर फलों, फलों की पूछी जाती है, लेकिन आपके यहाँ क्रॉप्स की भी पूछी जा सकती है, ये ध्यान रखना आपको, किसकी, क्रॉप्स की पूछी जा सकती है, इस चीज का ध्यान रखना।
ठीक है, तो ये ध्यान रखना छियासठ हजार। हाँ बिल्कुल सही है, छियासठ ये ऐसे आते रहेगा, लेकिन अपने पास छियासठ है तो ये छियासठ ही राइट आंसर हो जाएगा आपके विजय जी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है इसका सी राइट आंसर है, ध्यान रखना विजय जी। ठीक है, ठीक है भाई, तो यहाँ पर क्या है इसका राइट आंसर सी है, ये ध्यान रखना आपको। अगला देखो, सामान्य मक्का की तुलना में ओपेक टू मक्का अधिक मात्रा में पाई जाती है, तो ओपेक टू आपके जीन है। नमस्ते राजमेवाल जी, नमस्ते। In comparison to normal maize more quantity of which is found in opaque two maize. Tryptophan और लाइसिन की, ट्रिप्टोफैन की, प्रोटीन की या लाइसिन की। आपको पता है मक्का में ये क्वेश्चन पिछली बार शायद आपके सुपरवाइजर में पूछा गया था कि मक्का में कौन सा एमिनो अम्ल कम पाया जाता है, तो किस एमिनो अम्ल की कमी पाई जाती है मक्का में? आपके ट्रिप्टोफैन और लाइसिन की कमी पाई जाती है, ध्यान रखना आपको। तो ट्रिप्टोफैन और लाइसिन की कमी को आपके क्या है दूर करने के लिए ओपेक टू का इस्तेमाल किया गया है, जिससे क्वालिटी प्रोटीन मेज डेवलप की गई। तो ओपेक टू का इस्तेमाल किसके लिए किया गया? क्वालिटी प्रोटीन मेज के लिए इसका इस्तेमाल किया गया था, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, और कौन थे वो? एस के वसल साहब थे, ये ध्यान रखना। ठीक है ना, एस के वसल साहब थे। तो यहाँ क्या हो जाएगा राइट आंसर आपका? बिल्कुल जो है ट्रिप्टोफैन और लाइसिन दोनों एमिनो एसिड्स हो जाएंगे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाँ बिल्कुल राजेंद्र जी सही कहा आपने कि इसी के कारण उन्हें वर्ष 2000 में आपके क्या मिला था? वर्ल्ड फूड प्राइज, बिल्कुल वर्ल्ड फूड प्राइज मिला था, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, अगला देखो, निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख खाद्यान्न फसल में टीलर्स नहीं निकलते? ठीक है, अरे भाई चींटियों के नंगरे को क्यों हटाना है, वहां पर रोज गेहूं का आटा डाल दो, क्या दिक्कत दे रही है। ठीक है, अब यहां देखो तो in which of the following major food crops tillers do not grow? Barley, मक्का, धान और गेहूं। ध्यान रखना टीलर्स का मतलब क्या होता है? टीलर्स का मतलब होता है उसके सोइल के जमीन के बराबर से आपके क्या है टीलर्स निकलना। अगर आप मक्का में देखोगे तो मक्का में आपको सिंगल पौधा दिखेगा, ऐसा टीलर्स नहीं दिखेंगे, ये ध्यान रखना मक्का में। ठीक है, बाकी देखो जो में आपको क्या है एक ही पौधे से कई पौधे निकलते हुए दिखेंगे, धान में दिख जाएगा, गेहूं में, लेकिन मक्का में टीलर्स एब्सेंट होते हैं, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, मक्का में टीलर्स नहीं पाए जाते, नॉन टिलरिंग प्लांट है मेज, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, बिल्कुल शुभम जी सही आंसर है। अच्छा एग्जाम में आया हुआ है, हो सकता है भाई। हाँ बिल्कुल सही है, एनटीपी नॉन टिलरिंग प्लांट।
ठीक है, हाँ, इसके पार्श्व में क्या होता है आपके, जो जिसको कह सकते हैं पार्श्व में, साइड में इसके क्या निकलते हैं, भुट्टे निकलते हैं, ध्यान रखना। इसे क्या कहते हैं, भुट्टे, ठीक है, भुट्टे, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, भुट्टे। हाँ बिल्कुल, आपके जैसे क्या है घर में आपके जिसको कह सकते हैं गन्ने में भी नहीं दिखेंगे, और आपको दिखेंगे माजरे, उसमें ज्वार में भी नहीं दिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बी, सी फोर में नहीं दिखेंगे वैसे, ठीक है, राइट है इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से मक्का की संकर किस्म कौन सी है? Which of the following is a hybrid variety of maize? Ambar, Vikram, Sangam और किसान, इनमें से हाइब्रिड वैरायटी बतानी है कौन सी है, ठीक है, ये बताइएगा यहां पर। Which of the following is a hybrid variety of maize? Ambar, Vikram, Sangam और किसान। तो आपके क्या है, बाकी तो कंपोजिट है, संकुल, बिल्कुल राजेंद्र जी, ठीक है। अब यहां बताना है कौन सी है इनमें से हाइब्रिड, संकुल है बाकी तो। देखो अंबर, विक्रम, किसान ये संकुल है, एक संगम है। किसने बिल्कुल विजय जी, क्या खूबसूरत आंसर दिया है विजय जी, बहुत बढ़िया भाई विजय जी, सही जवाब दिया आपने। संगम जो है ये संगम से संकर, सह से संगम, सह से संकर, अंबर, विक्रम और किसान तीनों की तीनों कंपोजिट है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। बिल्कुल सही कह दिया आपने, संगम से संकर, बिल्कुल सही है भाई आपका जवाब, सी इसका राइट आंसर है, ये ध्यान रखना आपको। बिल्कुल मक्का जो है आपने सही कहा, मक्का प्रमुख रूप से खरीफ की फसल है, बल्कि इसे आपके रबी में भी उगाया जाता है, रबी में, और इसे उगाया जाता है आपके किस में, खरीफ, रबी और जायद में, ठीक है। तो खरीफ में उगा लेते हैं, रबी में उगा लेते हैं और जायद में भी उगा लेते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। बिल्कुल सुमन जी सही जवाब है आपका, राइट आंसर है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपको, हाइब्रिड वैरायटी है इसकी। अगला देखो, तो यहां पर अगर देखा जाए तो कल शनिवार है और प्रत्येक शनिवार और रविवार को हमारी साप्ताहिक करंट अफेयर्स फॉर agriculture की क्लास रहती है, जिसमें कुछ agriculture करंट अफेयर्स पढ़ते हैं, उसमें कुछ हम क्या पढ़ते हैं आपके agriculture के डाटा पढ़ते हैं और कुछ agriculture की विशेष टर्मिनोलॉजी देखते हैं। तो यहां हम देखेंगे कल आपके agriculture के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन, ठीक आपके सुबह 10 बजे प्रत्येक शनिवार और रविवार को होने वाली साप्ताहिक क्लास में, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी इस सेशन में जुड़े, अपने साथी विद्यार्थियों को क्या है क्लास को लाइक और शेयर करें, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। सभी अपने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से इस क्लास को क्या है जरूर प्रमोट करें भाई, ठीक है। तो जरूर प्रमोट करना भाई इस आपके सेशन को। आगे आ जाओ, मक्का में किस क्रांतिक अवस्था से पहले उर्वरक उपयोग पूर्ण कर लेना चाहिए? Before which critical state should fertiliser application be completed in maize? Tasselling, परिपक्व अवस्था, सिल्किंग या उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर इनमें से कौन सी एक अवस्था आए उससे पहले हमें क्या कर लेना चाहिए? फर्टिलाइजर का प्रयोग पूरा कर लेना चाहिए। ठीक है, तो अगर हम यहाँ देखें, जितेंद्र सर agriculture supervisor का न्यू बैच, अभी देखिएगा जोधपुर में आपके सेमिनार होगा तो उसमें आपको बता दिया जाएगा, जैसे आपके नेक्स्ट मंथ जोधपुर में सेमिनार हो रहा है agriculture supervisor वाले उसके लिए, ठीक है, तो आपको बता देंगे भाई, है ना। तो यहाँ देखिएगा जो टेसलिंग जो होती है, जब तक टेसलिंग आए ना, उस टेसलिंग से पहले हमें कंप्लीट फर्टिलाइजर का यूज कर लेना चाहिए। तो ध्यान रखना, प्रमुख आपके इसकी क्रांतिक अवस्था कौन सी है? मक्का की। मक्का की प्रमुख क्रांतिक अवस्था, तो मक्का की ये ध्यान रखना, प्रमुख क्रांतिक अवस्था कौन सी है? तो प्रमुख क्रांतिक अवस्था मक्का की टेसलिंग है। और इस टेसलिंग से पहले पहले हमें क्या कर लेना चाहिए? फर्टिलाइजर का प्रयोग कर लेना चाहिए, ध्यान रखना आपको, ठीक है। और दूसरी अगर देखें तो टेसलिंग के बाद सिल्किंग, सिल्किंग भी क्या है इसकी आपके जिसको कह सकते हैं तो आपके वो है, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर क्या है इसका राइट आंसर आपका ए जो है इसका सही जवाब है भाई, ये ध्यान रखना आपका, ठीक है, ए बिल्कुल बिल्कुल सुभाष जी सही है आपका ए, ठीक है, ए राइट आंसर है इसका। अगला देखो क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सी फोर पादप है? Which of the following is a C four plant? धान, गेहूं, सोयाबीन या मक्का? तो देखिएगा यहां पर धान, गेहूं, सोयाबीन और मक्का। तो आपके यहां पर देखो क्या है, मक्का आपके क्या है जिसको कह सकते हैं सी फोर प्लांट है, ठीक है। सी फोर में अगर देखो मक्का, मक्का आपके ज्वार, बाजरा, ये सारे सी फोर प्लांट है, ध्यान का, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है इसका राइट आंसर डी है भाई। देखिएगा चींटी के मामले में अपन सनातनी है और आपको वही इलाज बताएंगे जो अभी कोई किसी विद्यार्थी ने बताया ना कि भाई हल्दी डाल देना और वो दवाई वगैरह तो कोई बताएंगे नहीं, तो हल्दी वगैरह डाल देना। जिस घर में चींटी रहती है वो शुभ माना जाता है वैसे, है ना, घर की प्रगति और शांति का प्रतीक है भाई, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है।
नमस्ते सरिता जी, नमस्ते, स्वागत है आपका। क्वालिटी प्रोटीन मेज मक्का के निर्माण हेतु उत्तरदायी जीन है। The gene responsible for the formation of quality protein maize is. हाँ बिल्कुल मक्का के ही क्वेश्चन है, क्योंकि ये मक्का का ही टॉपिक है आज। ओपेक टू, फ्लोरी टू, ओराइजिनिन और ए और बी टू। क्वालिटी प्रोटीन के प्रयोग के लिए देखा जाए तो बताओ यहां पर क्या है, तो देखिएगा ओपेक टू का इस्तेमाल किया जाता है, फ्लोरी टू का इस्तेमाल किया जाता है, दोनों का इस्तेमाल करते हैं, ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो यहां पर क्या है, ए और बी दोनों है, ठीक है। डी इसका राइट आंसर, ये ध्यान रखना, ए और बी दोनों। बिल्कुल बताएंगे भाई ऑफलाइन, ठीक है। तो यहां पर क्या इसका राइट आंसर आपका डी है। ओपेक टू और फ्लोरी टू जीन, इन दोनों का इस्तेमाल किया जाता है, ध्यान रखना आपको, ठीक है। बिल्कुल ज्योति जी, शुभम जी, सुमन, पवन, विजय बिल्कुल सही है, पराग जी बिल्कुल राइट आंसर है। Origin of the rice Shubham Tyagi ji Mexico, Mexico, बिल्कुल मैक्सिको है इसका, ठीक है। तो मक्का में गुणसूत्रों की संख्या होती है the number of chromosome in maize, two N बराबर ट्वेंटी, टू एन बराबर ट्वेंटी फोर, टू एन बराबर फोर्टीन और टू एन बराबर फोर्टी। बताइएगा, बताइएगा क्रोमोसोम नंबर बताने आपके मक्का में कितने क्रोमोसोम नंबर पाए जाते हैं। तो बिल्कुल आपके जवार मक्का, बिल्कुल राजेंद्र जी ये रहा टू एन बराबर ट्वेंटी, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। टू एन बराबर ट्वेंटी, टू एन बराबर फोर्टी आम में भी पाया जाता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। आपके यहाँ देखो तो आपके किसमें धान में दिख जाएगा ये चौबीस नंबर, ये ध्यान रखना आपको। तो यहाँ पर जैसे जवार और मक्का चौदह आपके बाजरे में दिख जाएंगे, ठीक है, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। टू एन बराबर फोर्टी किसमें, आम में दिख जाएंगे। बिल्कुल आपका सुभाष जी सही है, तो ए इसका राइट आंसर है भाई। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कीट मक्का की फसल में डेड हार्ट पैदा करता है? ये दिख रहा है आपको, देखिएगा इसके अंतर्गत। Which of the following insect causes dead heart in maize crop? तना मक्खी, स्टेम फ्लाई, सफेद लट, व्हाइट ग्रब, तना छेदक, स्टेम बोरर या उपरोक्त में से कोई नहीं। डेड हार्ट यहां देखना है। तो यहां देखिएगा, ये अगर आप देखेंगे तो इसका ये स्टेम है, स्टेट में देखिएगा ये कैटरपिलर है, कैटरपिलर इसके इंटरनल पार्ट में चलती है और इंटरनल पार्ट में इसको खा करके क्या कर देती है, एक प्रकार से खोखला कमजोर कर जाती है, हवा चलने पर गिर जाती है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो शूट फ्लाई ये तो क्या है, अर्ली स्टेज में नुकसान पहुंचाएगी शूट फ्लाई, तो अर्ली स्टेज में, ठीक है, सफेद लट आपके व्हाइट ग्रब जो होती है आपके किसमें नुकसान पहुंचा दिया, प्रमुख रूप से मूंगफली, ठीक है। और स्टेम बोरर आपका सही है, जिसे आप काइलोपार्टिलस कह लेते हैं, काइलोपार्टिलस, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। हौसलों पर जो एतबार करते हैं, हौसलों पर जो एतबार करते हैं उन्हें मंजिलें खुद पते बताती हैं, रास्ते इंतजार करते हैं। तो हौसले आपके क्या हैं, मजबूत होने चाहिए, मंजिल अपने आप आपको रास्ता बताएगी। तो हौसले जरूर आपके बुलंद है, निश्चित रूप से उसके साथ तैयारी करते रहें। तो यहाँ पर क्या है बेटा, इसका राइट आंसर आपका सी है, ये ध्यान रखना आपका। हाँ, अंगूर और आम 40 है सुशीला जी, बिल्कुल। बेर में 48 है जो क्लास ट्वेल्थ में दे रखा है, ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है आपके काइलोपार्टिलस, बिल्कुल लक्ष्मी जी सही है आपका जवाब काइलोपार्टिलस। पलक जी बेटा राइट आंसर है। चलिएगा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं आपके स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से कौन सा मक्का की फसल का प्रमुख रोग है? Which of the following the major disease in maize? Downy mildew, पत्ती धब्बा रोग, लीफ स्पॉट, स्टेम बोरर या उपरोक्त सभी। या बताइएगा कि मेज का आपके प्रमुख रोग कौन सा है। तो मेज में देखो, यहां पर अगर देखोगे तो मेज में देखो आपके डाउनी मिल्ड्यू, मर्दुरोमिल आशिता आपके होती है, लीफ स्पॉट आपके होता है, स्टेम रूट आपके हो रहा है। तो यहां पर नीचे दे रखा है डी, तो फिर क्या कर लेंगे इसका डी दे रखा है, ये ध्यान रखना आपके नीचे डी भी दे रखा है। लेकिन इनमें से मुख्य देखें तो इनमें से आपके देखें स्टेम तना सड़न नहीं बल्कि आपके क्या होता है जिसको कह सकते हैं आपके अभी हमने देखा कौन सा डेड हर्ट, ये ध्यान रखना यहाँ पर डेड हर्ट, ये डेड हर्ट नहीं है आपके स्टेम रोट है। यहाँ पर क्या हो जाएगा तुलासिता रोग, डाउनी मिल्ड्यू कर लेंगे आप, ये इसका क्या हो जाएगा मुख्य रोग हो जाएगा। प्रमुख रोग ही पूछा है ना, रोग तीनों होते हैं इसमें, रोग तीनों होते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी कह रहे हैं कि कांस में, तो कांस क्या करता है इसको, कांस जो होता है इसको क्या करता है, शरण देता है अपने यहाँ पर, ठीक है। तो मर्दुरोमिल आशिता मक्का में होने वाला प्रमुख रोगों में शामिल है। कांस के ऊपर इसके पैथोजन क्या करते हैं आपके, हाँ प्रमुख पूछा है, ठीक है, प्रमुख पूछा है तो इसका अपन क्या कर दो, ए कर दो। अगर पूछता कि निम्नलिखित मक्का का कौन सा फसल जो है मक्का में लगने वाले रोग है, तो लगते तो सारे ही है लेकिन ए प्रमुख हो जाएगा, ठीक है, ए। ये स्टेम रोट है भाई, देखिएगा डेड हेड और स्टेम रोट में फर्क होता है दोनों में, देखो आपके एक होता है आपका डेड स्टेम डेड हर्ट कहते हैं उसे, स्टेम बोरर कहते हैं उसे आप, स्टेम बोरर कह रहे हैं, ये मान लीजिएगा आपके, ठीक है। काइलोपार्टिलस आपने देखा, और इसकी वजह से क्या हो रहा है, डेड हर्ट हो रहा है, स्टेम डेड हर्ट हो रहा है, ठीक है। और एक होता है स्टेम रोट। अब देखो स्टेम रोट जो होता है इसमें आपको कहते हैं तना गलन, ये आपके सामान्यतः यहां होता है, ये ध्यान रखना आपको, तना गलन, दोनों में फर्क है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तना गलन में आपके फर्क है, तो ये स्टेम रोट है, ये ध्यान रखना आपके। अगला देखो, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? Which of the following pairs is not correct? Popcorn Zea mays everta, sweet corn Zea mays indentata, pod corn Zea mays tunicata, flour corn Zea mays amylacea. तो देखिएगा स्वीट कॉर्न का क्या होता है, जियामेज सेकेराटा, क्या है? हाँ बिल्कुल सही है। हाँ root rot, Sarita ji root rot नीचे होता है, रूट रोट रूट जड़ों में होता है वो आपके, ठीक है, रूट रोट रूट में होता है वो आपके। और ये आपके कहाँ होता है, स्टेम और सोइल का जहां पर संपर्क होता है ना वहां होता है, ये ध्यान रखना आपको। तो यहां पर देखो स्वीट कॉर्न नहीं है, तो देखिएगा स्वीट कॉर्न का क्या होता है, सेकेराटा होता है। स्वीट कॉर्न का क्या होता है, सेकेराटा होता है। और इंडेंटाटा किसका होता है, डेंट कॉर्न का। देखो डेंट आ गया ना यहाँ पर, डेंट, तो डेंट कॉर्न का कर दो, ये ध्यान रखना आपको। देखो भाई आपके फिर एक बार दोबारा बताना पड़ेगा। देखिएगा स्टेम रोट जो होता है ना यहाँ ये, और रूट रोट जो होता है ना वो आपके नीचे की तरफ जड़ में होगा, ये ध्यान रखना आप। हाँ सह से स्वीट, सह से सेकेराटा, डे से डेंट और डे से इंडेंटाटा, बिल्कुल सही आंसर है आपका लक्ष्मी जी बेटा, राइट आंसर है बिल्कुल। सरिता जी स्वीट से केराटा बिल्कुल सही है, हो गया। अगला देखो यहां पर, मक्का में मादा पुष्पक्रम को क्या कहा जाता है, the female inflorescence in maize. अब यहां देखो इसमें सिंगल आपको क्या दिख रहा है, पौधा खड़ा दिख रहा है, तो इसका मतलब इसमें क्या नहीं है आपके, अगर देखेंगे तो इसमें टीलर्स नहीं है, ये ध्यान रखना आपको, टीलर्स नहीं है, ठीक है। अब यहां देखो इसके पार्श्व में, लीफ के पार्श्व में क्या निकलेगा, भुट्टा। ये देखो ये निकल रहा भुट्टा, और भुट्टे में देखिएगा क्या है, फाइबर से पाए जाते हैं, तो ये मादा भाग है इसका, क्या है, मादा भाग, ईयर, ये भुट्टा। ये पोलन आपको देखो, ये आपके टेसल है, इसका नर भाग है। जब इसको यहां से काट देते हैं ना तब तो कहलाता है डिटेसलिंग, और इसको हटाया जाता है तब कहलाता है आपके इमास्कुलेशन। तो यहां पर क्या है, मादा पूछा तो सिल्क कर दो, नर पूछता तो टेसल कह देते, आपके धान में पेनिकल कर देते, साइमोस आपके जैसे क्या है, ठीक है, बिल्कुल बी आर ओला जी सही है आपका सिल्क, बिल्कुल मनमोहन जी, ठीक है। मेज में बिल्कुल टेसल और सिल्किंग सही लिखा आपने, एमटीएस जो लिखा है आपके राजेंद्र जी, मिल्क में टेसल और सिल्किंग। अनाज वर्गीय परिवार के सदस्यों में सर्वाधिक अनुसंधान कार्य होने के कारण मक्का की फसल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? Maize crop is known by what other name because of the maximum research work among the member of family of cereals. Cereals family में अनाज वाली फसलों में सर क्लास की पीडीएफ मिलती है क्या? बिल्कुल रवि कुमार जी, क्लास की पीडीएफ utkarsh agriculture के जो आपका एक टेलीग्राम चैनल होता है उस पर मिलेगी, टेलीग्राम चैनल पर। तो अनाज वाली जितनी भी फसलें हैं ना, उनमें सबसे ज्यादा एक्सपेरिमेंट आपके किस पर होता है? आपके मक्का पर होता है, ये ध्यान रखना। तो आपके मक्का को क्या कहा जाता है ये बताना है। फसलों की ड्रोसोफिला कहते हैं, ड्रोसोफिला ऑफ क्रॉप्स। अनाज वाली फसलों की रानी कहते हैं, अविश्वसनीय क्रॉप कहते हैं या साइलेज फसल कहते हैं। क्या खूबसूरत क्वेश्चन पूछा है भाई, बहुत गजब का क्वेश्चन पूछा है, ये ध्यान रखना आपको। नमस्ते, यूपी कन्नौज से जुड़े आपको नमस्ते। यहां देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अनाज वाले परिवार में ग्रेमिनी फैमिली में सबसे ज्यादा रिसर्च मक्का पर होता है, इसलिए इसे दूसरे नाम से जाना जाता है। देखिएगा इसे कहते हैं आपके फसलों की ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिला क्रॉप्स। तो इसके रिसर्च के कारण इसे ड्रोसोफिला आपके कहते हैं। अनाज वाली फसलों की रानी भी कहते हैं इसे, ये ध्यान रखना, ठीक है, अनाज वाली फसलों की रानी भी कहते हैं। दूसरा इसे मिरेकल क्रॉप, अविश्वसनीय क्रॉप कहते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा प्रोडक्शन इसी का होता है अनाज वाली फसलों में। साइलेज क्रॉप, तो साइलेज क्रॉप भी चारे के रूप में पाई जाती है। चारों आंसर सही है भाई, लेकिन क्वेश्चन सिर्फ ये पढ़ना था रिसर्च के लिए। ड्रोसोफिला, अनाज वाली फसलों की ड्रोसोफिला किसे कहते हैं? तो आपके इसे ड्रोसोफिला आपके एक जिसको कहते हैं मेंडल साहब ने या किसी एक साइंटिस्ट ने जेनेटिक्स में प्रयोग किया था ड्रोसोफिला में, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। तो यहां पर क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर ए, ड्रोसोफिला आपके ठीक है इसका, ठीक है। हाँ सारे नाम बेटा बिल्कुल इसी के हैं आपके, हिना जी बिल्कुल सही कहा। सौरभ कुमारिया जी कह रहे हैं कि सर 12th केमिस्ट्री की मैराथन क्लास लगा दो, ठीक है। आगे देखो, मक्का में उपस्थित स्टार्च से किस शर्करा का निष्कासन किया जा सकता है? Which sugar can be extracted from the starch presence in maize? Maltose. तो देखिएगा माल्टोज किसमें होगी? जौ में। और इसी माल्टोज का प्रयोग किया जाता है गर, आपके बियर गर्मियों में। अब गर्मियों में इसकी क्या बढ़ जाएगी? डिमांड बढ़ जाएगी। ड्रोसोफिला मक्खी होती है ना आपके ड्रोसोफिला, अद्भुत क्रॉप अधिक उत्पादन के कारण। सुक्रोज, तो सुक्रोज देखो किसमें पाई जाएगी, आप याद करो सुक्रोज एक तो गन्ना में पाई जाती है और एक चुकंदर में, बताओ पाई जाती है कि नहीं पाई जाती। एक है डेक्सट्रोज और एक है फ्रक्टोज। अब देखिएगा यहां पर फ्रक्टोज की बात करें, मोर्गन ने, हाँ बिल्कुल देखो टर्टल रैंडम जी ने बता दिया, मोर्गन ने ड्रोसोफिला पर, ठीक है। यहां देखिएगा फ्रक्टोज, तो फ्रक्टोज को क्या कहते हो? फल शर्करा कहते हो, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, फल शर्करा ये ध्यान रखना आपको। और या बच गया कौन? एक ही बचता है, उसे कहते हैं डेक्सट्रोज। तो आपके मक्का के बीज से आपके जो स्टार्च निकाली जाती है उसे कहते हैं डेक्सट्रोज। तो ये ध्यान रखना फल शर्करा को। हाँ बिल्कुल सरिता जी ने सही कहा, अंगूर में ग्लूकोज, अंगूर में बिल्कुल सही है ग्लूकोज। और देखिएगा सरिता जी, आपको ये निश्चित रूप से पता होगा कि ग्लूकोज क्या है, त्वरित शर्करा है, त्वरित शर्करा है। मैदान में विराट कोहली को जैसे ही एनर्जी की कमी महसूस होगी तुरंत से केले को मंगा लेगा, केला खाता है। क्यों? क्योंकि उसमें आपके तुरंत सुक्रोज आपके पलती है आपके ग्लूकोज, ये ध्यान रखना। फैसे फ्रूट और फैसे फ्रक्टोज, तो पाई जाने वाली शर्करा आपके क्या है, डेक्सट्रोज है, ये ध्यान रखना, इसका राइट आंसर सी, ठीक है, डेक्सट्रोज। तो माल्टोज जो आपके, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना आपके यहाँ क्या है, सी इसका राइट आंसर है, ठीक है, सी राइट आंसर है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपका, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। यहां देखिएगा हमारी प्रत्येक सैटरडे को होने वाली आपके स्पेशल क्लास, ठीक है, agriculture supervisor JET परीक्षा के लिए विशेष रूप से, सीयूईटी के लिए भी विशेष रूप से है। 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे Agriculture के, तो कल ठीक साढ़े तीन बजे हम जो है चर्चा करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो यहां पर ये ध्यान रखना साढ़े तीन बजे, कल ठीक शाम को साढ़े तीन बजे। नमस्ते भूपेंद्र जी, नमस्ते। तो ठीक साढ़े तीन बजे जुड़ना नहीं भूले, 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, क्योंकि प्रत्येक शनिवार को हमारी ये आपकी क्या साप्ताहिक क्लास होती है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, मक्का की फसल में पॉपिंग की क्रिया हेतु तापमान की आवश्यकता होती है। How much temperature is required for the process of popping in maize. यहां पर पॉपिंग की बात हो रही है, पॉपिंग समझते हो, पॉपकॉर्न बनाने के लिए। याद करो पॉपिंग पॉपकॉर्न, कभी सिनेमा हॉल में गए होंगे तो सिनेमा हॉल में निश्चित रूप से आपने पॉपकॉर्न खाए होंगे। उनको कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या किया जाता है, आपके गर्म किया जाता है, तब कि वो क्या है आपके पॉपकॉर्न, जिसे अपन कहते हैं फूलिया, तो वो फूलिया कितने डिग्री टेम्परेचर पर बनता है, एक सौ तिरसठ, एक सौ तैंतालीस, एक सौ छियालीस और एक सौ तिहत्तर। तो जो आपके सिनेमा हॉल में जो बनते हैं ना फूलिया, वो फूलिया ध्यान रखना आपके किसमें, तो ये ध्यान रखना एक सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड तापमान, ठीक है, डी इसका राइट आंसर होगा। और दूसरे शब्दों में मैं कहूं तो पॉपकॉर्न, ठीक है, पॉपकॉर्न एक सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपके पॉपकॉर्न एक सौ तिहत्तर डिग्री, बिल्कुल इसका क्या हो जाएगा आपके डी आंसर एक सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। इस पर क्या है, उन्हें गर्म किया जाता है तो वो आपके फूलते हैं, ये ध्यान रखना आपका, बिल्कुल फूलिया जो आप कहते हैं। रबी मक्का की प्रति हेक्टेयर बीज दर कितनी रखी जाती है? The per hectare seed rate of rabi maize is की पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, दस से बारह या चालीस से पैंतालीस, बताइएगा। कोई बात नहीं राहुल जी, तो यहां बताइएगा अब, तो देखिएगा कितनी, बीस से पच्चीस केजी, ठीक है, यहां पर चालीस से पैंतालीस हरे चारे के रूप में हो जाएगी, ठीक है। हाँ, पॉपकॉर्न फूलिया, पॉपकॉर्न में थोड़ा सा नमक डाल देते हैं तो वो क्या है, थोड़ा टेस्ट हो जाता है। और अपने जो ढूंढ में, जो ढूंढ होता है, ढूंढ के अंतर्गत जो फूलिया लाते हैं उसमें क्या नमक नहीं डाला होता, डायरेक्टली होता है, वो ज्वार वगैरह के भी बनते हैं, मक्के के भी बनते हैं। ढूंढ तो जानते हो ना, तो ये आपके क्या है, बीस का राइट आंसर है। तो भाई देखिएगा, फूलिया जो ढूंढ में लेके आते हैं उसको फूलिया कहते हैं, जो सिनेमा हॉल में खाते हैं उसको पॉपकॉर्न कहते हैं। पॉपकॉर्न में थोड़ा सा मसाला और मिला देते हैं, ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो रबी में भी आपके क्या है, ये ध्यान रखना, इतनी कर लो आपके, ठीक है ना। हाइब्रिड है तो रबी में हाइब्रिड नहीं बोलते क्या? रबी में भी तो हाइब्रिड बोलते हैं ना, रबी में भी हाइब्रिड बोलते हैं भाई, रबी में हाइब्रिड नहीं बोलते क्या? अरे भाई रबी में हाइब्रिड बोलते हैं ना, पौधे के ऊपरी भाग पर भुट्टा निकलने के दो से तीन दिन बाद सिल्क निकल आते हैं, तो इस व्यवस्था को क्या कहा जाता है? If silk emerge on the upper part of the plant after two to three days of emergence of corm, then this system is called baby corn, waxy corn, pod corn और उपयुक्त सभी। बताइएगा। नमस्ते ओमेंद्र जी, नमस्ते। दोनों में भाई फर्क है, फूलिया और आपके पॉपकॉर्न में फर्क उनकी क्या है, बनाने की उसमें है, ये ध्यान रखना आपको। हाँ बिल्कुल, देखिए पलक जी ने और भी डिस्क्राइब कर दिया कि जो बुआ जी लेकर के आते हैं उसको फूलिया कहते हैं, बिल्कुल सही है। ठीक है, तो यहाँ देखो आपके पौधे के ऊपरी भाग पर भुट्टा निकलने के दो से तीन दिन बाद सिल्क निकल आते हैं, तो इस व्यवस्था को क्या कहा जाता है? देखो यहाँ पर यानी कि एकदम कच्चा होता है, जिसको कह सकते हैं एकदम कच्चा होता है, ये ध्यान रखना। और इसको क्या कह देते हैं, बेबी कॉर्न कहते हैं, ध्यान रखना आपको। ठीक है, अब इसकी देखिएगा बेबी कॉर्न की सब्जी भी बनती है, डायरेक्टली कच्चा भी खा जाते हैं, इसे ध्यान रखना आपको। ठीक है, तो यहाँ इसे क्या कह देते हैं, बेबी कॉर्न कहते हैं, ध्यान रखना। बिल्कुल बेबी कॉर्न आपका सही है। देखिएगा बेबी है ना, तो बेबी कैसा होता है, छोटा होता है, ये ध्यान रखना आपको। और जब बेबी छोटा होता है तो यही तो कह रहा है कि अभी अभी तो निकला है, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, ए राइट आंसर इसका। अगला देखो, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन कीजिएगा, फॉल्स स्टेटमेंट्स को चूज करना है आपको। Select the incorrect statement from the following. विश्व में मक्का का सर्वाधिक क्षेत्रफल और उत्पादन यूएसए में होता है, पहली चीज असत्य कथन का चयन करना है। भारत में मक्का का सर्वाधिक क्षेत्रफल और उत्पादन आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में होता है। डेक्सट्रोज शर्करा की उपस्थिति के कारण मक्का का उपयोग रतनजोत के समान बायोडीजल में किया जाता है। यह मक्का में टेसलिंग आने का समय सात से दस दिन है। The exact time for tasseling to arrive in maize seven to ten days. बताइएगा यहां पर। तो विश्व में मक्का का सर्वाधिक क्षेत्रफल और उत्पादन आपके कहां होता है? तो आपके यूएसए में होता है भाई। ठीक है, तो ये तो राइट है ए। अगला देखो, भारत में मक्का का सर्वाधिक क्षेत्रफल और उत्पादन आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में होता है। अब ध्यान रखना मक्का का उत्पादन कर्नाटक में होता है सबसे ज्यादा, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, कर्नाटक में होता है। यहाँ ये तमिलनाडु गलत दे रखा है, हाँ ये जरूर है, तमिल कर्नाटक के बाद तमिलनाडु में होता है, लेकिन यहाँ भारत में सर्वाधिक मक्का का क्षेत्रफल तो ठीक है, उत्पादन उत्पादन तमिलनाडु नहीं कर्नाटक में होता है, ये ध्यान रखना आपको। तो क्या हो जाएगा, दो गलत हो जाएगा इसका।
बिल्कुल डेक्सट्रोज शर्करा पाई जाती है। मक्का में टेसलिंग आने का सही समय, तो ये सही समय कौन सा, सात से दस, तो सात से दस वाला भी नहीं बैठता, तो दो और चार गलत है, तो यहाँ लिखो इसके आगे दो और चार, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, आपको ये ध्यान रखना, दो और चार। तो यहाँ लिख देता हूं दो एंड चार आपके रॉन्ग आंसर है, ठीक है। ऑप्शन में थोड़ी सी मिस्टेक है, ये ध्यान रखना भाई, ऑप्शन में थोड़ी सी मिस्टेक है। नहीं, सात से दस दिन बता रहा है ना ये, सात से दस दिन, सात दिन में नहीं आएगा, दस दिन तो लगेंगे लगेंगे राजमेवाल जी। अगला देखो, मक्का का उत्पत्ति स्थल मैक्सिको, तो लिख दो भाई, मैं से मक्का और मैं से मैक्सिको दोनों की राशि एक ही है, जब राशि एक है तो फिर चेंज नहीं करनी चाहिए अपने को, ठीक है। भूपेंद्र जी कह रहे हैं सर एनिमल हस्बेंड्री के एमसीक्यू, तो लक्ष्मण सर की आपके क्या है वो बुक आई हुई है, उसमें सारे एमसीक्यूज वगैरह खूब दिखेंगे आपको, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी क्वालिटी प्रोटीन मेज मक्का की किस्म नहीं है? Which of the following is not a variety of QPM, Ratna, Protina, Shakti. क्या बात है, माधुरी, माधुरी क्यूपीएम थोड़ी होती है, माधुरी तो मीठा नाम है, तो क्या होगी आपके स्वीट, आपके जो कॉर्न है उसमें आएगी, मीठी मीठी, प्रियार, ये सारी इसी में आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा डी, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। जरूरी नहीं कि हमारी आरजू पूरी हो, जरूरी नहीं कि हमारी आरजू पूरी हो, बस अपनी काबिलियत पर भरोसा हो, मंजिल आज दूर है तो क्या हुआ, क्या पता कल कामयाबी हमारा कदम चूम रही हो। तो निश्चित रूप से हो सकता है कई बार जैसे किसी विद्यार्थी का चयन इस एग्जाम में नहीं होता, निश्चित रूप से उस ऊपर वाले ईश्वर ने आपके लिए कोई बेटर विकल्प तलाश कर रखा हो। तो जो होता है वो अच्छे के लिए होता है, जो हो रहा है वो भी अच्छे के लिए होता है, और जो आने वाले समय में होगा वो भी अच्छे के लिए ही होगा। हमेशा बी पॉजिटिव, ठीक है, बी फॉर बिग और बी फॉर पॉजिटिव, आपको आपके हमेशा बी पॉजिटिव रहना चाहिए। तो यहाँ पर डी आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखना। ये शाश्वत सत्य है कि हमेशा जो होता है वो सत्य के लिए ही होता है। फॉल आर्मी वर्म का वानस्पतिक नाम क्या है? यहाँ पर वानस्पतिक नाम नहीं होता, साइंटिफिक नाम होता है। The botanical name of fall army worm, Spodoptera frugilegus, Leptocorisa acuta, Chilo partellus और हेलिकोवर्पा आर्मीजरा। यहाँ पर बताना है भाई, फॉल आर्मी वर्म ये क्या लीफ वगैरह को खाता है, ये ध्यान रखना आपको।
अरे भाई सारी तैयारी हो रही है इस Rapid Revision में। देखो JET की तैयारी हो रही है, सीयूटी की तैयारी हो रही है, agriculture supervisor की तैयारी हो रही है, प्री पीजी की तैयारी हो रही है, सारी हो रही है, ध्यान रखना आपको। आ जाएगी भाई, जो ऑर्डर आपने किया ना वो आ जाएगी, एड्रेस अगर दिया है तो। तो यहाँ देखो आपके यहाँ क्या है, इसका स्पोडेप्टेरा फ्रूजिडेरा आपके क्या है, फोल आर्मी वर्म है, ये ध्यान रखना, जो कि पत्तियों वगैरह को खाता है। लेप्टोकोरिसा एक्यूटा काइलोपार्टलस देख लिया, हेलिकॉवर्पा आर्मीजर आप जानते ही हो, पोर्ट बोरर। नमस्ते सेठी जी, नमस्ते। ठीक है, अगला देखो PEHM निम्नलिखित में से किस फसल की एक जल्द पकने वाली किस्म है? P A, PEHM। ठीक है, तो आपके यहाँ क्या हम मेज वाली क्रॉप देख रहे हैं तो किसका होगा? मेज का ही है। ठीक है, मेज का ही है, ये ध्यान रखना, एम फॉर मेज। तो ध्यान रखना ये इंग्लिश वाले नाम थोड़ा सा आप अच्छे से कर लेना, क्योंकि इंग्लिश वाले नाम जो है, नमस्ते प्रियंका बेटा नमस्ते। तो ये ध्यान रखना आपका क्या है यहाँ पर, इसका सी राइट आंसर है, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, सी राइट आंसर है। अगला देखो, मक्का में खरपतवार नियंत्रण हेतु किस शाकनाशी का प्रयोग किया जाता है? Which herbicide is used for weed control of maize? Metribuzin, simazine, atrazine और एलाक्लोर। तो मक्का में किसका इस्तेमाल करोगे? अब यहाँ देखो सीमाजीन भी है, एट्राजीन भी है, एलाक्लोर भी है, मेट्राबुजिन भी है। तो अब यहाँ किसका इस्तेमाल करोगे? यहाँ एट्राजीन का इस्तेमाल कर लेना, क्योंकि सीमाजीन आपके क्या है, जिसको कह सकते हैं बैन हो रखी है भाई। ठीक है, यहाँ पर क्या कर देंगे, तो यहाँ पर आप कर दे एट्राजीन, क्योंकि सीमाजीन वैसे बेस्ट है, लेकिन अपन क्या करते हैं, सीमाजीन जैसे बैन हो रखी है तो इसलिए चूज नहीं कर सकते इसको। ठीक है, बाकी है दोनों ही सही। वैसे देखा जाए ना तो आपके क्या है, ये विवादास्पद क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है भाई, जैसे दो करेंगे तो दो भी यूज होता है, तीन करेंगे तो तीन भी करेंगे। एट्राजीन इसलिए कर लेते हैं क्योंकि ये आपके बैन नहीं है, और सीमाजीन इसलिए कर लेते हैं कि आपके ये क्या बैन है। बाकी आंसर दोनों सही है, ये ध्यान रखना आपको। चलो सीमा ले लो भाई, जो सीमा ले रहे हो आपके सीमा ले लो, कोई बात नहीं आपके। ठीक है, तो सीमाजीन करना चाहते हो तो सीमाजीन कर लो, लेकिन अपन क्या करेंगे, एट्राजीन करेंगे इसका। ठीक है, अगला देखो, बासमती चावल के हजार दानों का वजन कितने ग्राम होता है? ठीक है, तो what is the weight of 1000 grains of basmati rice in gram? 24, 15, 21, 30। तो ये कल के कुछ क्वेश्चंस बच गए थे, वो हैं आपके, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, सी इसका राइट आंसर है। अगला देखो, धान का गंदी बग पौधे की कौन सी अवस्था पर आक्रमण करता है? गंदी bug of paddy attacks in which stage of plant? दूधिया, अंकुरण, फूल आते समय। ठीक है, तो ये गंदी बग है, तो आपको पता है कि गंदी बग कौन सा स्टेज पर आता है, मिल्किंग स्टेज पर आपको दिखेगा गंदी बग। ठीक है, दूधिया अवस्था पर, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, तो ये कल के कुछ क्वेश्चंस बच गए थे ना, वो है, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, अगला देखो, I R आठ धान की किस्म भारत में कहाँ से प्रचलन में आई थी? वेयर did I R, तो I R कहाँ से बताओगे? देखो आपके फिलीपींस से बता देना आपकी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी। लेप्टोकोरिसा एक्यूटा गंदी बग जो आपके पीछे आया था ना अभी, राजेंद्र जी, लेप्टोकोरिसा एक्यूटा पीछे आया था ना, लेप्टोकोरिसा एक्यूटा, लेप्टोकोरिसा एक्यूटा, तो यहाँ पर क्या कर देंगे, डी आंसर कर देंगे, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है भाई,
दो मिनट बातचीत कर लो।
चले भाई,
दो मिनट बातचीत कर लो।
रखना आपको क्या इसका डी राइट आंसर है, ये ध्यान रखना आपको, क्योंकि डी में क्या है आपके यहाँ पर, तो इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है, यूएसए में मैक्सिमम प्रोडक्शन होता है। ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। भाई देखिएगा, अगर आप देखो गाना सुनाई दे रहा है तो भाई गाना भी तो कभी कभी सुन ही लेना चाहिए। हाँ बिल्कुल विजय जी सही कहा भाई। ठीक है, देखिएगा आप सभी विद्यार्थी क्या है जिसको कहा जाए तो इन क्लासेज को अटेंड करिए, अगर हो सके तो इनके नोट्स आप साथ साथ बना लीजिए, ध्यान रखना, क्योंकि ये आपके एग्जाम में काम में आएंगे। ठीक है भाई, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। क्लास कैसी लगी, क्लास के बारे में ज़रूर कमेंट्स करके बताएं। क्लास अगर अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक और शेयर करना नहीं भूले, ये ध्यान रखना आपको। अरे भाई एक ही दिन तो बैंड बजता है, वो वो भी बजने नहीं दोगे आप। बेचारे का एक ही दिन तो मौका लगता है बजाने का, बाकी तो पूरी ज़िंदगी भर बजता ही रहता है फिर।
गणगौर है।
ठीक है, अरे भाई आज क्या है जिसको कह सकते हैं अपने गणगौर का धार्मिक पर्व है, तो उसके लिए आपके क्या है जिसको उसकी आपके झांकी वाकी जो है वो निकलती है, ध्यान रखना आपको। ठीक है, चलिएगा, ठीक है, मिलते हैं अगली नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।